यदि भारत देश को अगर पहचाना जाता है तो वो है बुद्ध की धरती के नाम से जाना जाता है। चलिए आज हम आपको एक ऐसे दार्शनिक स्थान दिखाने वाले हैं जो आपको जान के काफ़ी खुशी भी होगा। मैं meghlal baudh, आप देख रहे हैं trishran live tv. इस वक्त jharkhand में उपस्थित हूँ और jharkhand के जो है devghar जिला में बुद्धा पहाड़ आपने सुने होंगे, जो jharkhand sarkar 100 करोड़ की लागत से बुद्ध के जीवनी के बारे में बहुत ही दार्शनिक म्यूजियम बनाने वाले हैं। लेकिन मनुवाद मीडिया जो आप कभी अगर गूगल और नेट में आप सर्च या तो यूट्यूब में सर्च मार के देखेंगे तो बुद्धा पहाड़ को बुढ़ा पहाड़ के नाम से इन लोग को ब्राह्मणीकरण करने का प्रयास किया जा रहा है। जो मनुवाद लोगों को अक्सर हमेशा प्रयास रहता है कि हमारे इतिहास को अक्सर दबाने का काम करें, लेकिन जो बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव ambedkar ने जैसे ही इस इतिहास को और जो bahujan Samaj के लोगों को बुद्ध के बारे में दिए, चूँकि बुद्धा ही एक ऐसा महामानव थे जो मानव मानव एक समान का ज्ञान पूरा विश्व में जाके फैलाए। तो आइए हम आपको दिखाएंगे यहाँ का नज़ारा बुद्धा पहाड़। जी हाँ, आपने सही सुना, हमारे साथ अंत तक बने रहिए। बुद्धा पहाड़ का आखिर क्या खासियत है और क्यों बुद्धा के बारे में अब बहुजनों को जानना चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति इतिहास नहीं जानेंगे वो कभी इतिहास नहीं लिख पाएंगे। तो यहाँ पे बुद्धा पहाड़ का जो एक प्राचीन बौद्ध विहार सिद्धार्थ नगर devghar jharkhand लिखा हुआ है। आइए हम हमारे कैमरामैन दिखाएंगे, धीरे धीरे आप आइए और आगे की स्थिति आप दिखाते चलिए। और ये रहा बुद्ध का जो प्राचीन बुद्ध विहार सिद्धार्थ नगर devghar jharkhand. यही बुद्ध जो है, बुद्ध की धरती। जब भी अगर प्रधानमंत्री अगर कोई दूसरा देश जाते हैं तो वो खुद कहते हैं कि बुद्ध की धरती से आए हैं। आखिर ऐसा क्यों वो कहते हैं? चूँकि पूरा विश्व में ही बुद्ध का ज्ञान हर देश में जाके पहुंचा हुआ है और उन्हीं का जो मानवता का ज्ञान वो बुद्ध दिए हैं। और ये रहा तस्वीर यहाँ पे बुद्धा पहाड़ का ये है, आप देख सकते हैं टेम्पल बुद्ध का, और यहाँ बुद्ध का लगा हुआ है। यहाँ पे स्टेचू, मृत्यु स्टेचू है, मूर्ति है, और साथ ही साथ बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव ambedkar का भी वहाँ पे मूर्ति फोटो लगा हुआ है, इधर भी लगा हुआ है। चलिए आज हम आपको यहाँ आगे की नज़ारा दिखाएंगे। यहाँ पे जो jharkhand sarkar ने बहुत ही अच्छा पहल करते हुए बुद्ध का यहाँ पे दार्शनिक, आखिर devghar भी जो आपने कभी सुना होगा, devghar ये बुद्ध का धरती था, लेकिन कुछ मनुवाद लोगों ने भी इसको ब्राह्मणीकरण करके इतिहास को अक्सर छुपा दिया गया। तो चलिए हम यहाँ पे एक एक कर सीन आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे बुद्ध का जो उंगली मार डाकू, आपने सुना होगा कि उंगली मार डाकू का भी यहाँ पे सीन दर्शाया जाएगा। क्योंकि बुद्ध ही एक ऐसा महामानव थे जो उंगली मार डाकू को भी उसने इंसान बना दिया। और यहाँ पे जो पीपल का पेड़ भी लगाया जाए, लगाया जा रहा है, लगा हुआ है। अब हम आपको आगे की नज़ारा यहाँ दिखाएंगे, जो कार्य यहाँ पे चलाया जा रहा है। कुछ जो मिस्त्री और कुछ लेबर भी उपस्थित है, उनसे भी कुछ एक एक शब्द जानना चाहेंगे कि आखिर ये किस तरह का यहाँ पे कार्य हो रहा है। और देखिए यहाँ पे जितने भी बुद्ध के जीवन के बारे में है वो हर चीज़ आपको यहाँ देखने को कुछ ही दिनों के बाद मिलेगा। यहाँ पे जो आपका पार्क और बुद्ध के चरित्र के बारे में दर्शाया जाएगा। और आप अगर कभी devghar अगर आते हैं तो यहाँ पे बुद्धा पहाड़ आइए और बुद्धा पहाड़ के विषय में अक्सर आप जानने का प्रयास कीजिए। चूँकि मनुवाद मीडिया ने धीरे धीरे उसको बुद्धा पहाड़, आप अगर नेट गूगल में भी जाते हैं तो उसमें जो सो हमेशा अक्सर छिपाने के काम करते थे। ऐसे ऐसे मनुवाद मीडिया से सावधान रहिए और मनुवाद लोगों को खासकर सावधान रहिए। ये रहा यहाँ का नज़ारा। धीरे धीरे ये जो पूरा 100 करोड़ की लागत से बनाया जा रहा है। जितने भी बुद्ध जो है यहाँ पे पीपल, ये रहा पीपल का पेड़। आपने सुना होगा कि पीपल का पेड़ ही, पेड़ के नीचे जब तथागत गौतम बुद्ध बैठे हुए थे उसी समय उनको ज्ञान की प्राप्ति हुआ था। आखिर ज्ञान का प्राप्ति किस तरह ज्ञान, आप कभी सोचिए, आखिर ज्ञान का प्राप्ति उन्हें इस तरह प्राप्त हुआ था कि बुद्धा ही नहीं, बुद्ध जो तथागत गौतम बुद्ध थे वही एक सुख और दुख का खोज निकाले थे मानव जीवन में। और पहला साइंटिस्ट और पहला ही एक ऐसा महामानव थे जो पूरा विश्व को ज्ञान दिए और साथ ही साथ उन्होंने ही अंधकार से लेकर ज्ञान की ओर लेके चले थे। तो यही पेड़ के नीचे, यही जो पीपल पेड़ है, इसी पीपल पेड़ के नीचे ही तथागत गौतम बुद्ध का ज्ञान प्राप्ति हुआ था। देखिए आप यहाँ पे दिखाएंगे, देखिए इस तरह पूरा ही नज़ारा बनने जा रहा है। और devghar में देवधर इस जिला का नाम देवधर था, लेकिन धीरे धीरे ब्राह्मणीकरण करने के बाद उसको devghar कर दिया गया। देवधर। आइए अच्छा आपको हम दिखाएंगे उनसे भी कुछ शब्द। ये रहा टोटल नज़ारा बुद्धा पहाड़ का जो बन रहा है, दो एकड़ में फैला हुआ है और 2 एकड़ में अभी बन रहा है इसका म्यूजियम। और यहाँ मिस्त्री जन भी उपस्थित है, इनसे भी कुछ जानना चाहेंगे। यहाँ देखिए आप ये नज़ारा अभी कुछ ही दिनों में बनकर तैयार हो जाएगा। और जैसे ही बनकर तैयार होगा यहाँ पे कई लोगों का अगल बगल में जितने भी जो निवास करते हैं और उन लोगों को भी कुछ रोज़गार का भी अवसर हो जाएगा। क्योंकि जब भी ये दार्शनिक स्थान जब बन कर तैयार हो जाएगा तो कई लोग कई देशों से, कई विदेशों से भी यहाँ पे भ्रमण करने आएंगे। और यहाँ का बुद्ध का जो भारत देश बुद्ध की धरती से जो जाना जाता है, यहाँ से ज्ञान प्राप्त करके लेके जाएंगे। आप बने रहिए हमारे अंत तक हमारे साथ, चूँकि जब तक आप अपने इतिहास को नहीं जानेंगे तब तक आप इसी तरह वंचित रहेंगे। और जो सत्य और असत्य क्या है उनके बारे में भी आपको आप दूर रहेंगे, इसलिए धीरे धीरे जानिए पहचानिए। और आप यहाँ का बुद्धा पहाड़ का आप बुद्धा पहाड़ आके यहाँ से कई ऐसे ज्ञान आपको हासिल होगा। यहाँ का नज़ारा देखिए, आपको आखिर दिखाने का मकसद मेरा अक्सर यही रहता है कि अपने इतिहास को जानें। जब तक इतिहास नहीं जानेंगे तब तक आपको हमेशा इतिहास से दूर रहेंगे। यहाँ देखिए इधर इधर कार्य हो रहा है और यह है jharkhand, jharkhand के devghar जिला, devghar जिला। देखिए यहाँ पे जितने भी मिस्त्रीगण हैं इन लोग भी यहाँ पे रह रहे हैं और यहीं पे रहकर कार्य कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए कार्य काम चल रहा है और धीरे धीरे लगभग बनकर तैयार हो जाएगा। हमारे कैमरामैन दिखाएंगे, आप हमारे साथ बने रहिए। और यहाँ पे जो मिस्त्री साहब सब अपना कार्य कर रहे हैं, उन लोग से भी कुछ हल्का सा कुछ जानना चाहेंगे कि आखिर क्या है। सर एक मिनट, आप लोग से ज़्यादा नहीं, एक मिनट समय लेंगे, आप लोग काम कर रहे हैं। आप आपका नाम क्या हुआ सर?
मनोज पंडित, सारठ से।
कहाँ से आप हैं? सारठ से। आपका क्या नाम हुआ?
आज़ाद शेख, मधुपुर से।
कहाँ से आप हैं? ये कौन सा स्थान है?
बुद्धा पहाड़।
बुद्धा पहाड़। यहाँ पे कौन कौन भगवान का यहाँ दर्शाया जा रहा है?
अभी तो बुद्ध बाबा का है।
बुद्ध का ही। ये टोटल आखिर क्या बन रहा है?
पार्क बन रहा।
पार्क बन रहा है, बुद्धा पहाड़ पार्क बन रहा है।
पार्क जी।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। और चलिए हम आगे की नज़ारा दिखाएंगे। यहाँ जो बुद्धा पहाड़, क्या हुआ? अच्छा ये थोड़ा और चलिए यहाँ से जो मिस्त्री सर से इनसे पूछेंगे कि आइए इन्हीं लोग से पूछ लेते हैं थोड़ा। आपको जो सो एक मिनट, एक मिनट और क्या चीज़ यहाँ बन रहा है,
ये पार्क बन रहा है,
किस तरह का दर्शाया जाएगा?
जैसे नंदन पहाड़ है उससे अच्छा ये बनने जा रहा है जी।
अच्छा बुद्धा पहाड़ जी।
इसीलिए हम लोग जो सूचना मिला उसी अनुसार हम लोग बोल रहे हैं कि ये वो पहाड़ से, नंदन पहाड़ से अच्छा ये बनेगा जी।
अच्छा, तो कितने दिन में लगभग तैयार होने का उम्मीद है?
अभी तो काम तो शुरू है, उतना अभी फास्ट चल रहा है काम। अब जितना जल्दी हो सके उतना लगे हुए हम लोग।
अभी तो 2 महीना से शुरू हुआ है।
हाँ, और लगेगा टाइम, अभी फिनिशिंग में बहुत टाइम लगता है ना।
अच्छा 2 मिनट से स्टार्ट हुआ।
अभी बड़ा बड़ा अभी बिल्डिंग है, वो बिल्डिंग है, अभी टाइम लगेगा, वो गिरावट होगा बहुत, अभी टाइम लगेगा थोड़ा बहुत।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए यहाँ पे जो है पार्क, काफ़ी शानदार पार्क बन रहा है और ये 2 एकड़ में फैला हुआ है। और देखिए नज़ारा यहाँ से टोटल आपको यहाँ देखने को मिला। इधर पीपल ही पीपल, पीपल ही एक ऐसा पेड़ है, सुना होगा पीपल पेड़। जो पीपल पेड़ में क्या है कि आपको सुबह और शाम रात हमेशा ही ऑक्सीजन देने वाले ये पेड़ हैं। और यहाँ पे आइए, कई जगह पे पेड़ लगा हुआ है। इसी पेड़ के नीचे तथागत गौतम बुद्ध का ज्ञान प्राप्ति हुआ था। इधर रहा एकदम यहाँ पे ठहरने के लिए लोगों का कई जगह भी बन रहा है। इधर भी टोटल जीवनी जो तथागत गौतम बुद्ध का होता है उसके बारे में दर्शाया जाएगा। और आप देखिए यहाँ पे पहाड़ काफ़ी नज़ारा जो सो बहुत ही अच्छा है।
आप अगर एक बार यहाँ आते हैं तो आपको फिर दोबारा यहाँ से जाने का मन नहीं करेगा। इसलिए देखिए यहाँ के नज़ारा लोगों को, क्योंकि हमेशा जब तक अपने महापुरुषों के इतिहास को नहीं समझेंगे तब तक यही जो काल्पनिक चक्कर, काल्पनिक देवी देवताओं के चक्कर में उलझे रहेंगे। इसलिए अपने महापुरुषों को जानिए, पहचानिए और तब जाके अपने हक अधिकार बारे में समझ में आएगा। क्योंकि बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव ambedkar ने संविधान में आपको जितने भी हक अधिकार दिया हुआ है वो तब जाके समझ में आएगा। और साथ ही साथ तथागत गौतम बुद्ध और तथागत गौतम बुद्ध के मार्ग पे और बौद्ध धर्म की मार्ग पे अगर चलते हैं तो आपके पीछे आपका पूरा विश्व का लोग आपके साथ खड़ा हो जाएंगे। इसलिए तथागत गौतम बुद्ध की ओर बढ़ें और उनके बारे में समझें, पढ़ें और अपने बच्चे बुजुर्ग सभी को समझाएं और अपने जो महामानव है उनके बारे में जानने का प्रयास करें। तब जाके आपको कल्याण होगा। तब जाके अंधकार से आप पाखंडवाद, मनुवाद से निकलकर आप मानवता की ओर बढ़ेंगे। ये रहा बुद्धा पहाड़। बुद्धा पहाड़ का नज़ारा एक बार और हमारे कैमरामैन जो हमारे सुनील जी है टोटल दिखा रहे हैं। देखिए ये टोटल 2 एकड़ में फैला हुआ है और 2 एकड़ में ये टोटल ये बुद्ध का ही नगरी था, devghar बुद्ध का ही नगरी था। लेकिन इसको धीरे धीरे ब्राह्मणीकरण करके उसको मतलब मेटियामेट कर दिया गया। तो ये फिर से कहीं ना कहीं समाज में एक मैसेज जाने का काम हो रहा है। जैसे जैसे अपने बहुजन लोग धीरे धीरे पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, वैसे वैसे जागरूकता हो रहे हैं और अपने जो बुद्ध का इतिहास था उसको जानने का प्रयास कर रहे हैं। हम समाप्त की ओर बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हमारे साथ आज आपको ऐसे जो जानकार व्यक्ति है जो संविधान का ज्ञान देते हैं, त्रिपिटक क्लास जो कानून जो बाबा साहेब लिखे हुए संविधान, उस संविधान का ज्ञान देने वाले यहाँ हमारे साथ उपस्थित है माननीय कीर्ति बौद्ध जी। और कीर्ति बौद्ध जी से भी दो शब्द हमारे दर्शकों के लिए रखना चाहेंगे, क्योंकि कानून का ज्ञान देते हैं और किस तरह मनुवाद लोगों ने उन्हें ख़त्म करके फिर से जो मनु स्मृति स्थापित करना चाह रहा है। तो इस जो बुद्धा पहाड़ के बारे में और एक चीज़ और कहना चाहेंगे कि मनुवाद मीडिया जो ब्राह्मणी मीडिया है, आप जाके देखिएगा गूगल, हम आखिर ये क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि हमने काफ़ी रिसर्च करने के बाद उसमें पता चला। अब यूट्यूब से लेकर आप गूगल नेट हर जगह जाएंगे तो बुद्धा पहाड़ को उन लोग क्या कह रहे हैं कि बुढ़ा पहाड़, बुढ़ा पहाड़ घोषित करने का प्रयास कर रहे हैं, जो ये ना ये जो सो कभी मूर्खता का हद ही होता है। क्योंकि अक्सर यही सब मनुवाद गोदी मीडिया लोग ने क्या किया कि हमेशा मतलब इतिहास को दबा के काम किया और आज देश का बेड़ा गर्क हो रहा है। तो आइए सर, सबसे पहले हमारे दर्शकों को कुछ आप बुद्धा पहाड़ के विषय में क्या कहना चाहते हैं?
नमो बुद्धाय, जय भीम, क्रांतिकारी नीला सलाम। आज मैं तथागत गौतम बुद्ध के समझ लीजिए चरणों में आज हम यहाँ पे आए हुए हैं। तो सबसे पहले तथागत गौतम बुद्ध के चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए मैं आप लोग को हमारे इस भारत देश में जन्मे सभी तथागत गौतम महापुरुष सभी को मेरी तरफ से चरणों में कोटि कोटि नमन करते हुए मैं अपना बात को रखना चाहता हूँ कि जैसे ये हम जहाँ पे आए हैं, यहाँ पे हम लोग को पता चला कि ये जो बुद्धा पहाड़ है, ये बुद्धा पहाड़ को जो है मनुवाद लोग, तथाकथित जो मनुवाद लोग हैं, वो लोग जो है बुद्धा पहाड़ घोषित कर दिया। तो हम लोग को लगा चलिए वहाँ पे जाके ही हम लोग देखते हैं। और यहाँ पे आने के बाद यहाँ बहुत सारे चीज़ें जब हमने रिसर्च किया तो रिसर्च में ये पाया गया कि यहाँ पे प्राचीन समय में, यहाँ पे आप लोग को दिखा दिए गए होंगे आपको वीडियो में भी कि ये प्राचीन बुद्ध विहार यहाँ पे ऊपर लिखा हुआ है सिद्धार्थनगर। यहाँ पे प्राचीन समय में एक गुफा हुआ करता था। जब यहाँ पे पूरा तरह से बुद्ध का इतिहास जब खोजने लगा पूरा भारत में, तो उस समय हमारे यहाँ जो है devghar में भी यहाँ पे एक बुद्ध का गुफा मिला, यानी कि यहाँ बुद्ध विहार हुआ करता था। ये बुद्ध विहार को जो है लोग जो है <clears throat> ये बुद्ध विहार का जो गुफा यहाँ पे हुआ करता था, वो गुफा अभी जो यहाँ पे नज़र नहीं मिल रहा है, यानी कि वो गुफा को जो है छुपा दिया गया। और उसी के नाम से यहाँ बुद्ध गुफा जो हुआ करता था, बुद्ध विहार, उसी के नाम से यहाँ पे बनाया गया। यहाँ बुद्ध का स्टेचू बनाया गया और यहाँ पे बुद्ध विहार के नाम से जाना जाने लगा। और ये पूरा जो क्षेत्र है, ये पूरा क्षेत्र जो है सिद्धार्थ नगर के नाम से जाना जाता है। तो ये मनुवाद लोग जो है हमारे इतिहास को छुपाने का प्रयास करते हैं, लेकिन ये आपका जो सोच गलत है कि आप लोग लाख कोशिश करिए लेकिन तथागत गौतम बुद्ध का इतिहास आप छुपा नहीं सकते, क्योंकि जहाँ भी देखिए तथागत गौतम बुद्ध ही देखने को मिलता है। ये बिहार जो devghar को जो है लोग बोलते हैं कि 33 करोड़ का देवी देवताओं में एक देवी देवता ऐसा है शिव जी, शिव जी के नाम से यहाँ विकसित कर दिया गया है, लेकिन ये शिव जी का नाम से बल्कि नहीं, यहाँ पर तथागत गौतम बुद्ध के नाम से यहाँ पर विकसित था और ये बुद्ध विहार हुआ करते थे। लेकिन आज यहाँ पे शिव जी का पूरा बड़ा यहाँ पर प्रचंड लहरा दिया है ब्राह्मण लोग। तो ये लोग छुपाने का प्रयास करते हैं। मैं आप लोगों से फिर से कहना चाहता हूँ कि आप लोग जागिए और आप इस सब चीज़ों को रिसर्च करिए, जाके देखिए खुद, तो आपको पता चलेगा किस तरह से जो हमारे इतिहास को छुपाया जा रहा है ब्राह्मण लोग। बस आज की वीडियो में इतना ही।
और इतिहास आपको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फिर से हम पूरा दोहराएंगे कि जब बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव ambedkar ने कहा था, जो व्यक्ति अपना इतिहास नहीं जानेगा वो कभी इतिहास नहीं लिख पाएगा। इसलिए इतिहास को जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इतिहास से हमें आगे की रणनीति, आगे विकास कैसे बढ़े उससे जानकारी मिलता है। इतिहास से हमें सबक सीखने की ज़रूरत है। उनमें से एक इतिहास हमारे तथागत गौतम बुद्ध का है, जो पूरा विश्व पूरा विश्व में ही पूरा माना जाता है और जो बौद्ध धर्म की चलकर आप आगे बढ़ सकते हैं। बस इतना ही समाप्त करना चाहेंगे। जय भीम, नमो बुद्धाय। यदि हमारे वीडियो में अगर पहली बार विजिट किया है तो इस चैनल को Subscribe करके अपने चैनल को मजबूत जरूर करें, साथ ही साथ बेल आइकन अवश्य प्रेस करें, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको हर तरह का वीडियो आपको आपके पास लेके आते हैं, जैसे रोज़गार से लेकर आर्थिक विकास से लेकर जितने bahujan Samaj के छोटे बड़े मुद्दे होते हैं, हर मुद्दा आपके पास लेके आते रहते हैं। और ये चैनल आपका है, इस चैनल को आप कितना आगे लेके जाते हैं ये आप पे डिपेंड करते हैं। जय भीम, नमो बुद्धाय, thank you, धन्यवाद।